तो प्लीज़ एक बार मुझे चैट बॉक्स में बताइए। Okay okay thank you thank you thank you so much thank you so much बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों, अब यहाँ पे एक चीज़ है। अगर आप फ्लिपकार्ट बाकी ऐप्स करते हैं तो उसके लिए यही प्रोसेस रहेगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे अमेज़न यूज़ कर रहे हैं तो अमेज़न का जो प्रोसेस है, वो थोड़ा सा डिफरेंट है, ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ पे आपने अमेज़न के ऊपर क्लिक किया, व्यू डील के ऊपर आपने क्लिक किया, यहाँ पे नो कोड रिक्वायर्ड ये वाला चीज़ हमारा यहाँ पे आता है, गो टू द स्टोर हम यहाँ पे करते हैं, राइट। तो यहाँ पे क्या है, ये हमारी अमेज़न की ऐप खुल जाएगी यहाँ पे, सबको क्लियर है। अमेज़न की ऐप खुलती है, हम यहाँ पे कुछ भी शॉपिंग करते हैं, कुछ बेडशीट खरीदते हैं, कुछ भी शॉपिंग करते हैं, बल्ब, लाइट, एसी, कुछ भी अगर हम यहाँ पे खरीदते हैं, खरीदारी सेम वैसे ही रहेगी जैसे आपने करनी है। लेकिन जैसे ही आप यहाँ पे डील क्लोज करते हैं, खरीदारी करते हैं, तो उसके बाद वापस आपने यहाँ पे मेन पेज के ऊपर आना है। और यहाँ पे आपने एक चीज का ध्यान रखना है कि मेन पेज के ऊपर आकर ये जो माय अकाउंट ऊपर दिया गया है, जहाँ पे हमने लॉग इन किया था, माय अकाउंट दिया गया है, यहाँ पे आपने क्लिक करना है तो आपको यहाँ पे तीसरे नंबर पे अमेज़न ऑर्डर दिखाई देगा। ये सिर्फ़ अमेज़न के लिए है, अगर आप अमेज़न के ऊपर शॉपिंग कर रहे हैं तो अमेज़न ऑर्डर्स यहाँ पे दिखाई दे रहा है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद जो भी आपने शॉपिंग की है उसको आपने यहाँ पे अपलोड करना है, अपलोड अमेज़न ऑर्डर्स। मान लीजिए आपने यहाँ पे कुछ भी किया है, अमेज़न इंडिया, जो आपका ऑर्डर नंबर है, जो आपने वहाँ पे ऑर्डर डाला, जो आपने परचेज किया है, उसका एक ऑर्डर नंबर होता है, वो ऑर्डर नंबर आपने यहाँ पे लिखना है। ऑर्डर डेट आपने यहाँ पे लिखनी है, उस इनवॉइस में आपके यहाँ पे होगा कितने रुपए का ऑर्डर है, ऑर्डर अमाउंट लिखना है और कौन सा प्रोडक्ट है और उसकी जो इनवॉइस की कॉपी है जो आपके मोबाइल में पड़ी होगी, जो भी उसकी फोटो होगी, उसकी कॉपी आपने यहाँ पे चूज़ फ़ाइल में यहाँ पे आपने इसमें ऐड कर देनी है और उसके बाद आपने इसको क्लोज कर देना है, सबमिट कर देना है। तो दोस्तों ये आपका अमेज़न का जो ऑर्डर है ये भी आपका यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। बाकी किसी चीज के लिए आपको ये नहीं करना पड़ेगा, ये सिर्फ़ अमेज़न के लिए आपको यहाँ पे करना पड़ेगा। तो दोस्तों खुद देखिए कि किस तरीके से कीवा डील्स के ज़रिए अगर हम कुछ भी शॉपिंग करते हैं तो उसका बेनिफिट्स हम सबको मिल सकता है, हम सभी उसका जो बेनिफिट है वो ले सकते हैं। और दोस्तों मेरे ख्याल से इससे आसान चीज और कोई नहीं हो सकती है। तो देखिए कंफ्यूज नहीं होना है कि क्या चीज आ रही है, इसको चीज को बार बार कीजिए, प्रैक्टिकली कीजिए इसको। मैं वही चीज आपको बोल रहा हूं, प्रैक्टिकली कीजिए कि इसमें आपको कुछ और कंफ्यूजन क्या आ रही है।